हाय एवरीवन, आप सभी को फिर से एक न्यू वीडियो पर स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो पर हम बात करने वाला है, अगर आप एक CSC Vle है यानी कॉमन सर्विस संचालक है और आप लोगों ने जो है फ्रेंड्स सीएससी का थ्रू ई कोर्ट का सर्विस करना चाहते हो तो फुल डिटेल्स में अभी आप लोग को देने वाला हूँ। हाल ही में जो है friends e court services launch हो चुका है CSC Vle portal पर, मतलब सीएससी का जो डैशबोर्ड है इसमें आ चुका है। तो आप लोगों को मैं आज दिखाने वाला हूं कैसे आप लोग ई कोर्ट सर्विसेज कर पाएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमा सकता है। ई कोर्ट सर्विसेज के बारे में जो है फ्रेंड्स बहुत सारा वीडियो आप लोगों को शायद मिल चुका है, लेकिन आज जो मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ जो डायरेक्ट वेबसाइट से आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। सो फ्रेंड्स, आप लोगों को इस वीडियो पर सारा कुछ आप लोगों को मिल जाएंगे, ठीक है। कैसे आप लोग को लॉगिन करना है, कैसे आप लोग को कैश रजिस्ट्रेशन करना है और क्या-क्या कैश आप लोग रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे और इसमें कितना कमीशन आएंगे, सब कुछ आपको मैं बताने वाला हूँ। सो फ्रेंड्स, अगर आप लोग फर्स्ट टाइम इस चैनल पर आ चुका है सो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ऐसे वाला हेल्पफुल वीडियो मैं डेली अपलोड करते रहता हूँ। और इस वीडियो को जो फ्रेंड्स आप लोगों ने इन आप लोगों को इन तक देखना है तभी आप लोग को समझ में आ जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों का ऊपर रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग फर्स्ट टाइम इस चैनल पर आ चुका है सो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आप लोगों ने एक सब्सक्राइब कर दे तो हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिल जाता है। तो सबसे पहले जो है फ्रेंड्स आप लोग को डिजिटल सेवा पोर्टल पर आ जाना है और आप लोगों को सर्च बार में टाइप करना है ई कोर्ट्स, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैं टाइप कर चुका हूँ, सेम तरीके से आपको ई कोर्ट लिख कर टाइप करके इंटर कर देना है। इंटर करते ही आपका सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएंगे। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आप लोगों को डैशबोर्ड मिल चुका है, जो सिटीजन लॉगिन करने का जो भी डैशबोर्ड है वो यहाँ पर आ चुका है। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स हाई कोर्ट सर्विसेज और हाई कोर्ट एन जे डी जी और सा, साथ में यहाँ पर high courts of India. So friends यहाँ पर आप लोगों को ये सारा कुछ अगर आप लोग पढ़ लेते तो आप लोगों को बहुत सारा जानकारी मिल जाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए लॉगिन और डिजिटल सेवा कनेक्ट, तो आपको सिंपल सा इसमें क्लिक करना है और आपका जो डिजिटल सेवा पोर्टल है इससे कनेक्ट हो जाना है, ठीक है। सो फाइनली देखिए यहाँ पर मेरा नेम और साथ में मेरा जो सी एस सी I D है वो यहाँ पर आ चुका है और मतलब यहाँ पर लॉगिन सक्सेसफुली हो चुका है, ठीक है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स सबसे ऊपर जो यहाँ पर लिखा हुआ है सी एन आर नंबर, मतलब कैश नंबर। आप लोगों को जब आप लोगों ने कैश रजिस्ट्रेशन करेंगे उसके बाद आप लोगों को सिक्सटीन डिजिट का सी एन आर नंबर मिल जाएंगे, उसी से आप लोग यहाँ पर स्टेटस चेक कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सर्च बाय सी एन आर, मतलब यहाँ पर आप लोगों ने बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएंगे आप लोगों को, ठीक है। सो आपका जो सिस्टम है, मतलब आप लोगों ने कोई भी एक कैश रजिस्ट्रेशन कर चुका है और उसके बाद उसका स्टेटस क्या है वो कब तक आ, मतलब कैश क्लियर हो जाएंगे, तो सारा कुछ डिटेल्स आप लोगों को यहीं से मिल जाएंगे। और साथ ही साथ यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स ई फिलिंग का भी ऑप्शन दे चुका है, मतलब ये कोर्ट का ई फिलिंग, ठीक है, एडवोकेट का जो गवर्नमेंट साइड में अभी आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। सो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर फाइनली देखिए इस साइड पर कॉर्नर पर जो लिखा हुआ है साइनिंग का ऑप्शन, यहाँ पर देखिए स्टेट आपका सेलेक्ट करना है, उसके बाद यहाँ पर एडवोकेट, मतलब यही से आप लोग को सेलेक्ट करना होगा। जो भी एडवोकेट आपसे मतलब इस केस को हैंडल करना चाहते चाहेंगे तो वो इसी वेबसाइट से आप लॉगिन करना होगा, ठीक है। मतलब आपका सारा कुछ लिंक उसका पास आ जाएंगे। सो यहाँ पर जो है फ्रेंड्स आप लोग इसी तरीके से अगर वर्क करेंगे तो आपको जो है फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा मुनाफा हो जाएंगे। और इसका कितना आप लोग को कमीशन मिलेंगे वो अभी मैं अभी आप लोग को बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो लिखा हुआ आ चुका है ई कोर्ट सर्विसेज, ठीक है। So e court services available at common service centre. और नीचे यहाँ पर देखिए court case information of district court and high court and common service centre, ठीक है। सो इसमें आप लोग को चार्जेस कितना लगेंगे, जब आप लोगों ने एक्स केस को रजिस्ट्रेशन करेंगे इसमें आप लोगों को कितना चार्ज करना है। यहाँ पर देखिए जो अपना जो चार्जेस बता जा रहा है यहाँ पर थर्टी रुपीज़ को आप लोग को पे करना होगा। आपका डिजिटल सेवा पोर्टल से आप लोग को थर्टी रुपीज़ का पे करना होगा पर केस के लिए, और ये हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के लिए, ठीक है। और यहाँ पर देखिए जो बीच में दिया हुआ है printing charge, so printing charge जो है बेसिकली आपका और कस्टमर का पास होता है। मतलब कस्टमर अगर आपका पास आ चुका है, आपको प्रिंटिंग करके देना है, मतलब फाइव कॉपी प्रिंटिंग करना है तो आप लोग फाइव रुपीज़ करके ऐड कर सकता है, ठीक है। अगर आप लोग को टेन, टेन जो पेपर निकल के देना है तो आप लोगों को फाइव फाइव करके टेन मिल जाएंगे, ठीक है। मतलब फिफ फाइव रुपीज़ करके आप लोग को प्रिंटिंग चार्ज मिल जाएंगे। और लास्ट में यहाँ पर जजमेंट कॉपी अगर आप लोग निकल के देना चाहते हो, मतलब जजमेंट कॉपी अगर आप निकलना चाहते हो तो आप लोगों को फोर्टी फाइव रुपीज़ को पे करना होगा। आपका डिजिटल सेवा पोर्टल के माध्यम से फोर्टी फाइव रुपीज़ का चार्ज कट जाएंगे। सो इसी तरीके से जो है फ्रेंड्स अगर आप लोग वर्क कर लेते तो आपको बहुत ज़्यादा मुनाफा हो जाएंगे। जैसे कि फ्रेंड्स अगर आप लोगों ने एक केस रजिस्ट्रेशन कर देते तो आपको जो फ्रेंड्स मान लीजिए कि यहाँ पर कैश रजिस्ट्रेशन का आप लोग को थर्टी रुपीज़ पे करना है और जजमेंट कॉपी का फोर्टी फाइव रुपीज़, तो सेवेंटी फाइव रुपीज़ आपका ऐसे जा रहा है, तो आप लोग को कस्टमर से वो पैसा ले लेना है। और आप लोग के कितना लेना है देखिए यहाँ पर जो प्रिंटिंग चार्ज है वो भी दे चुका है, वो भी आप ऐड करके एक ही साथ ले सकता है। सो आई होप आपको समझ में आ चुका है। और इसका बारे में अगर आप लोग को जानना है तो हमें यहाँ पर comment कर दीजिए, आपके लिए मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा। और साथ ही साथ जो फ्रेंड्स अगर आप लोगों ने मुझे Instagram पर फॉलो नहीं किया तो जल्दी से Instagram पर फॉलो कर लीजिए। कोई भी अगर आप लोगों का मन में डाउट है तो आप इंस्टा पर मुझे मैसेज कर सकता है। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।